दोस्तों google adsense की तरफ से एक अपडेट आया है और ये अपडेट आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये अपडेट है google adsense के जो पेमेंट अकाउंट होता है उसके लिए। काफ़ी दिनों से google adsense update पे अपडेट करते जा रहा है, कभी वो इंटरफेस में चेंज कर रहा है तो कभी वो एनालिटिक्स में चेंज कर रहा है। तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, एक यूट्यूब की तरफ से ईमेल जा रहा है और वो करीब करीब सभी क्रिएटर्स को जा रहा है और उस ईमेल में बताया जा रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये लिखा है update your information to get point, ठीक है, और इसमें बोल रखा है नो टैक्स इंफॉर्मेशन और नो फॉर्म ऑफ पेमेंट, मतलब दोनों की दोनों जो चीजें हैं वो आपको यहाँ पे फिल करनी पड़ेगी। अब इसके बारे में तो आपको पता होगा, नो टैक्स इंफॉर्मेशन के बारे में, शायद नो फॉर्म पेमेंट्स के बारे में आपको नहीं पता होगा, तो इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं। अगर आप चाहे एक न्यू क्रिएटर है चाहे ओल्ड क्रिएटर है तो ये सेटिंग्स आपको जरूर देखनी है। और ये मेल ऊपर आ रहा है, ये your payment are on hold, अगर आपके पास इस तरह का ऑप्शन आ रहा है। और आपको बताना चाहता हूं कि काफ़ी सारे क्रिएटर के साथ ये भी प्रॉब्लम है, जैसे इनके साथ भी आई है। अगर मैं बैक जाता हूं, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा है क्या, चेक योर रिसेंटली पेमेंट, यानी कि इनकी पेमेंट जो है वो रिलीज़ भी हो गई थी, उसके बाद भी जैसे रिलीज़ हुई तो पेमेंट जो है वापस आया और वापस आने के बाद में बताया गया नो फॉर्म ऑफ पेमेंट्स, ठीक है। उसके बाद अगर देखने की कोशिश करोगे, फिर मैंने इसमें कुछ चेंजेस किए, ठीक है। अगर आप देखने की कोशिश करोगे, मैंने यहाँ पे कुछ अपडेट किया और Payment Method में, और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी पेमेंट दोबारा से रिलीज़ हुई और इनकी पेमेंट अब बैंक अकाउंट में भी आ गई है। सब कुछ आगे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, बट उससे पहले आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि दोस्तों एक हमारा नया चैनल है जिसका नाम है द मनी लाइव। उस चैनल पे अर्निंग की वीडियोस आने वाली है, चाहे आप इंस्टाग्राम से पैसे कैसे कमाएं, चाहे आप किसी वेबसाइट से कमाएं, कॉपी पेस्ट वर्क करके कैसे कमाएं, वर्क फ्रॉम होम करके कैसे कमाएं, पार्ट टाइम जॉब करके कैसे कमाएं। अगर आप एक स्टूडेंट है उस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना, क्योंकि वहां पे मैं ऐसा नहीं चार पाँच मिनट की वीडियोस बना के अपलोड करूंगा, मैं वहां पे लंबी लंबी दस पंद्रह मिनट की वीडियोस अपलोड करूंगा, मतलब कम समय में पूरी अच्छी नॉलेज दूंगा। और आपको पता भी है कि भाई हम technical israr पे भी आज तक वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हैं। पार्ट टाइम और फ्री में पैसा कमाना चाहते हैं, यानी कि बिना इन्वेस्टमेंट के, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आपको बता दूं, अगर आपके पास इस तरह का ईमेल आता है, इसका मतलब है ये बोल रहा है कि आपकी पेमेंट ओल्ड है, आप नो टैक्स इंफॉर्मेशन भी भरिए और नो फॉर्म ऑफ पेमेंट्स, यानी कि आपको क्या करना है, पेमेंट सेटिंग्स में जाना है और अपने पेमेंट सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो उसके बाद उसके बाद इन्होंने क्या किया कि टैक्स इंफॉर्मेशन तो इन्होंने डाल दिया, जैसे टैक्स इंफॉर्मेशन डाला वो अपडेट भी यहाँ पे हो गया है। उसके बाद यहाँ पे अगर बताना चाहूँगा, उसके बाद इनके पास एक मेल आता है और मेल में बताया जाता है कि आपने यहाँ पे फॉर्म को आपने फिल नहीं किया अभी तक, तो आप पेमेंट सेटिंग में जाइए। उसके बाद आप, मैंने इसमें क्या किया, क्या क्या चेंजेस किए, और यहाँ पे आपको बता दूं कि ऑप्शन होता है नन, नन से हटा के आपको प्राइमरी करना होता है। चलो मैं आपको स्क्रीन पर लेके चलता हूँ। दोस्तों अगर आप देखने की कोशिश करोगे, यहाँ पे मैं जाता हूँ और ऊपर की तरफ आप देखना एरर का ऑप्शन आपका है यहाँ पे अवेलेबल है और डेढ़ सौ डॉलर इनके पास है, ऊपर एरर है आप देख सकते हो। इसको हम क्या करेंगे, इसको सॉल्यूशन करेंगे। तो यहाँ पे एक एक्शन का बटन आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो नीचे की तरफ अगर मैं लेके चलता हूँ तो यहाँ पे आपको देख रहे हो कई सारी सेटिंग्स आपको मिलेगी, बट यहाँ पे आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। व्यू मोड पे भी जा सकते हो और यहाँ पे देख सकते हो ये है पेमेंट इन्फो, और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये है पेमेंट, ठीक है। adsense इन adsense इंडिया पर अगर आप क्लिक करते हैं तो ज़ीरो अमाउंट दिखा रहा है और यहाँ पे बैंक अकाउंट दिखा रहा है। और अगर आप देखो बैंक अकाउंट आ रहा है इस पर, और अगर आप यहाँ पे यूट्यूब इंडिया पे क्लिक करोगे तो बैंक अकाउंट नहीं आ रहा है, ठीक है। आप देखो यहाँ पे नीचे की तरफ देखोगे बैंक, बैंक अकाउंट नहीं आ रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अब इसको बैंक को ऐड करना है, चूज़ Payment Method पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। और एरर भी आप देख सकते हो कि अपडेट के लिए बोल रहा है। आपको ऑप्शंस जो आपको अवेलेबल है ये चूज़, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे बात समझने की है, ये Payment Method यहाँ पे अवेलेबल है, नन की जगह आपको क्लिक करना है। काफ़ी सारे लोग परेशान रहते हैं और यहाँ पे ऊपर की तरफ आप देख सकते हो, बट यहाँ पे हमें क्या करना है, इस Payment Method के लिए वो करना है, ऐड Payment Method नहीं करेंगे हम, नन पे जाके प्राइमरी को सेलेक्ट कर देंगे, बस ये काम करना होगा आपको। प्राइमरी में जैसे ही करेंगे ये प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी। अगर आप इसको रिफ्रेश करेंगे, यहाँ पे देखो Payment Method सेलेक्ट हो चुका है, और यहाँ पे अगर आप जाओगे adsense फॉर यूट्यूब और यहाँ पे अगर आप रिफ्रेश करोगे तो ये जो पेमेंट ऊपर का जो एरर है वो आपका चला जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे दूर भी हो जाएगी। उसके बाद आपकी जो पेमेंट है वो रिलीज भी हो जाएगी। ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे जो प्रॉब्लम है वो दूर हो गई है।
तो दोस्तों जैसे ही मैंने प्राइमरी मेथड को सेलेक्ट किया और इनकी जो प्रॉब्लम है दूर हो गई, जो एरर ऊपर थी adsense में वो भी दूर हो गई और उसके बाद इनकी पेमेंट भी रिलीज़ हो गई। आप देख सकते हो यहाँ पे इनकी जो पेमेंट है वो यहाँ पे रिलीज़ हो गई है, ठीक है। तो इस तरह से ये प्रॉब्लम मैंने निकाली है। अगर आपके साथ भी कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है या आपको कुछ मुझे पूछना है तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं। इंस्टाग्राम को आप फॉलो करें, फॉलो करने के बाद मैसेज करें, फॉलो करने के बाद मैसेज करोगे तो आप रिप्लाई की उम्मीद कर सकते हैं। और हमारे इस चैनल को Subscribe जरूर करें, क्योंकि जब प्रॉब्लम्स आती है कोई आपका साथ नहीं देता है तो हमारी वीडियो देख के आप ईजिली हर चीज़ की हर प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। दोस्तों मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, जय हिंद।